हाय एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे actuators के बारे में। यस, एक important topic and easy topic है। actuators क्या होते हैं उसके ऊपर बात करेंगे। इससे पिछले हमने सेंसिंग या सेंसर्स के ऊपर कंप्लीट बात कर ली है कि किस तरीके से सारा काम होता है, ठीक है। टाइप्स ऑफ सेंसर्स एंड सारी क्लासिफिकेशन सब चीज़ कवर हो चुका है। सो actuators क्या है? actuators हमने देख चुके हैं यहाँ पे। अगर आप इस डायग्राम से देखो तो इनपुट अगर दे रखा है तो सेंसर्स क्या करेंगे, उसको सेंस करेंगे एंड प्रोसेस करेंगे, तो प्रोसेसर्स आगे मूव करेगा। Then actuators मतलब उसमें एक्शन परफॉर्म करेगा। कोई भी टास्क है तो उसमें जो एक्शन परफॉर्म करके जो भी मेरे को आउटपुट मिल रहा है वो भाई एक्चुएटर का काम है, ठीक है। सिंपल वर्ड्स में यही है actuators. एंड इसके ऊपर है ना हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं actuators के बारे में बहुत कुछ, बट अब हम इस वीडियो के अंदर actuators पढ़ेंगे एंड टाइप्स ऑफ actuators पूरा कवर करेंगे। एंड मैं होप कर रहा हूँ सब लोग True Engineer की प्लेलिस्ट फॉलो कर ही रहोगे। सो actuators की अगर डेफिनेशन देखी जाए तो actuators are the devices और the components of a machine. तो ये भी एक तरीके का क्या डिवाइस ही है, जस्ट लाइक सेंसर्स, ठीक है, that are responsible for controlling और मूविंग अ मैकेनिज्म और अ सिस्टम। तो ये क्या करेगा, कंट्रोल करेगा और हर एक चीज़ देखेगा कि किस तरीके से सिस्टम आगे की तरफ मूव कर रहा है, लाइक हाइड्रोलिक, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जो होंगी, types of actuators, hydraulic actuators, ये सब इसमें कैसे कैसे काम हो रहा है, तो ये सारा सिनेरियो जो होगा वो सब चीज़ देखेगा actuators, ठीक है। दे कन्वर्ट एनर्जी, तो इसमें मेजर जो बात होगी वो एनर्जी कन्वर्ज, कन्वर्जन के ऊपर बात होगी, जो मैं आपको बता रहा था, electrical like hydraulic and pneumatic और मैकेनिकल। तो ये सारी एनर्जीज हैं, ठीक है, ठीक है, electrical energy, hydraulic energy and pneumatic और मैकेनिकल एनर्जी। तो इसी यही सारे टाइप्स ऑफ actuators हम पढ़ेंगे आज इस वीडियो के अंदर भी। तो जनरली इसी के ऊपर बात होती है एंड उसकी कंप्लीट फिजिकल मोशंस, तो convert energy into physical motions, तो ये जो काम होगा वो actuators करते हैं, ठीक है। अब यार actuators का एक्चुअली में यही वर्क है। मान लो सेंसर क्या कर रहा है, डेटा को सेंस कर रहा है, क्लियर। एंड actuators क्या कर रहे हैं, जो डेटा ने, जो सेंसर ने सेंस कर रखा है उस डेटा को, तो एक्चुएटर उस डेटा में एक्शन परफॉर्म कर रहा है, क्लियर है बात। एंड वहाँ से क्या प्रोड्यूस कर रहा है, आउटपुट। यस, बहुत सिंपल चीज़ है। एंड हम यही सबसे पहले आईओटी की वीडियोस के अंदर स्टार्टिंग के अगर आप लोग वीडियो देखोगे तो हमने यही देखा था कि जो सेंसर्स हैं, सेंसर्स की हेल्प से सारा डेटा पे सेंस हो रहा होता है एंड फिर actuators क्या परफॉर्म कर रहा होता है, उस डेटा के साथ एक्शन परफॉर्म कर रहा होता है। तो यहाँ पे शॉर्ट में लिख दिया मैंने actuators, तो एक्शन परफॉर्म कर रहा होता है एंड वो प्रोड्यूस कर देगा तुम्हें एक आउटपुट, ठीक है। So actuators are commonly used in the various application across different industries. तो actuators का यार बहुत ज़्यादा पे यूज़ होता है, just like robotics and manufacturing and automotive और एरोस्पेस। तो इन सारी जगहों पे actuators का आप यूज़ होते हुए देखोगे।
क्लियर है बात? सिंपल। तो इस तरीके से काम होता है। एक डायग्राम हमने पिछले वीडियो के अंदर समझा था जब हम सेंसर्स भी देख रहे थे, तब ये सेंसर्स वाला डायग्राम और एक्चुएटर वाला डायग्राम तो क्लियर ही होगा। नेक्स्ट जो डायग्राम है विच इज़ दिस, तो सेंसर से एक्चुएटर का फ्लो किस तरीके से होता है वो इस डायग्राम से आपको क्लियर होगा, ठीक है। तो सेंसर टू एक्चुएटर का फ्लो अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो सेंसर क्या है, एक ये टेम्परेचर सेंस कर रहा है और डिटेक्ट कर रहा है यहाँ पे हीट को, ठीक है। तो ये भाई सेंसर इस तरीके से सेंस कर रहा है, क्लियर है बात। अब यहाँ से फ़ारेनहाइट या फिर डिग्री सेल्सियस में जो भी टेम्परेचर होगा वो कैलकुलेट करेगा। तो यहाँ पे डॉट फ़ारेनहाइट में लिखा है तो एफ डॉट या फिर फ़ारेनहाइट स्केल के हिसाब से सेंस किया होगा। फिर क्या कर रहा है, send this detect signal to the control centre. तो जो भी सिग्नल डिटेक्ट्स किए गए उसको भेज देगा कंट्रोल सेंटर के पास। And control system send command to sprinkle. अब स्प्रिंकल आप लोगों ने देख रखे होंगे, ये वर्किंग देख रखी होगी, ठीक है। तो इस तरीके से काम होगा। एंड then actuators क्या करेगा, sprinkle turn on and put out the flames. तो एक्चुएटर का काम है बस एक्शन परफॉर्म करना, तो एक्शन ही परफॉर्म कर रहा है। और फ्लेम क्या कर रहा है वो, यहाँ पे लिखा है पुट आउट फ्लेम्स। तो इस तरीके से यहाँ पे काम हो रहा है भाई, सिंपल है, यही सिनेरियो है लगभग से सेंसर्स टू actuators. तो मेरे ख्याल से ये जो सिनेरियो डायग्राम है सेंसर्स का एक्चुएटर के हिसाब से या सेंसर टू एक्चुएटर का जो फ्लो है वो मेरे ख्याल से क्लियर हो चुका है, ठीक है। सेंसर कुछ नहीं करेगा, सेंस करेगा, देन कंट्रोल सेंसर्स मतलब पूरा जो भी सेंस उसने किया है वो कंट्रोल सेंटर्स के पास भेज देगा। एंड देन फिर वो actuators के हिसाब से वहाँ पे एक्शन परफॉर्म किए जाएंगे एंड देन फिर आउटपुट निकलेगा। एट द एंड यही खेल है और कुछ नहीं है, ठीक है। इसमें आप बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल्स देख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप लोगों ने सेंसर्स देखे होंगे जिसमें मतलब सेंस हो रहा है, ठीक है। तो मान लो फेस कैम, तो फेस अगर मैं देखा जाए तो फेस रिकॉग्नाइजेशन की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, सिर्फ आपके मोबाइल की फेस की बात कर रहा हूँ जिसमें फेस से फ़ोन अनलॉक होता है, ठीक है, अनलॉक हो जाता है। अब इसमें क्या होगा, सबसे पहले आपका फेस सेंस करेगा, जो भी उसके अंदर एल्गोरिथम्स होंगे, तो फेस सेंस करेगा, ठीक है भाई। सेंस करने के बाद वो प्रोसेस करेगा एंड देन फिर क्या होगा, ये वाला जो तीसरा काम है विच इज़ कॉल्ड actuators वाला काम, एक्शन परफॉर्म होगा। एक्शन मतलब, मतलब वो अनलॉक हो जाएगा, ठीक है। एंड देन आउटपुट में आपको आपका फ़ोन अनलॉक होता हुआ मिल जाएगा। तो actuators का काम यही है कि सेंस करेगा देन आउटपुट प्रोड्यूस कर देगा। सेंस कौन कर रहा होता है, सेंसर्स, एंड उसमें प्रोसेस कर रहा होता है। एट द एंड जो लास्ट काम है विच इज़ कॉल्ड actuators. तो ये वही फ्लो डायग्राम है सेंसर, प्रोसेसर एंड actuators का, ठीक है। क्लियर होगी बात। तो अब तो हंड्रेड एंड वन परसेंट एक एक चीज़ बात क्लियर हो गई होगी, अब कोई डाउट बच नहीं रहा होगा। एंड मैंने बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में आपको बता दिया।
इसी के अंदर हम नेक्स्ट जो चीज़ पढ़ेंगे which is called types of actuators. Yes, तो actuators टाइप देखेंगे तो यहाँ पे जस्ट डेफिनेशन से ही आपको ये सारे टाइप्स कवर हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा सिंपल एंड ईजी और एकदम प्रिसाइज वे में लिखा है मैंने। एंड यहाँ पे सबसे पहला इलेक्ट्रिक actuators है, है ना, दूसरा है हाइड्रोलिक एंड न्यूमेटिक actuators और मैकेनिकल actuators. तो ये सारे टाइप्स हैं। इलेक्ट्रिक actuators सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले actuators हैं। तो this actuators are use electrical energy to produce motion. Clear है बात, सिंपल दिख रही है, एकदम हेडिंग से समझ में आ रहा है। They can include motors, solenoids and piezoelectric actuators and many more. तो ये सब क्या है, इलेक्ट्रिक actuators हैं। क्लियर हो गई बात। ऐसे ही हाइड्रोलिक actuators हैं। हाइड्रोलिक actuators मतलब आपने उन्हें फ्लूइड के बारे में सुना होगा, तो ला-, लाइक उसी के actuators मतलब उस तरीके से एक्शन परफॉर्म कर रहा होगा हाइड्रोलिक में, वही काम होता है हाइड्रोलिक actuators का। Hydraulic actuators use pressurised fluid to generate the motion. तो फ्लूइड में अगर प्रेशर दे दिया जाए, उससे एक मोशन मिले, जन, मोशन जनरेट हो, तो उससे कहेंगे हाइड्रोलिक actuators. ठीक है, यही है भाई hydraulic actuators. They are commonly use in heavy duty applications where high force और precise control is required. Very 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 important. आप लोगों ने ब्रेकिंग सिस्टम देखा होगा अपने कार वगैरह में। तो कार में क्या होता है, एक्सीलेटर होता है, हाँ भैया क्लच होता है एंड ब्रेक होता है। जैसे ही ब्रेक दबाते हैं तो कार रुकती है, वहाँ पे कौन सा प्रेशर यूज़ होता है, हाइड्रोलिक प्रेशर यूज़ होता है। And sometime you can also say that the hydraulic actuators का वहीं पे वर्किंग सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। सो हाइड्रोलिक actuators क्या होता है, फ्लूइड के थ्रू से प्रेशर, मतलब प्रेशर फ्लूइड से बनाते हैं एंड एट द एंड क्या होता है, मोशन होता है। ठीक है, या तो ब्रेक लगता है, अगर कार की बात की जाए तो ब्रेक लगेगा एंड प्रेशर से ही ब्रेक लगता है। ठीक है, तो वहाँ पे फ्लूइड रहता है। अगर आप लोग ढंग से पढ़ोगे तो। वैसे सी एस ब्रांच में इतना ज़्यादा क्रिएटिविटी नहीं रहेगी, ये ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग वगैरह में ज़्यादा देखने को मिलेगा, बट ठीक है, अपने सिलेबस में है, आईओटी के अंदर है, तो अपन ने पढ़ लिया। Such as construction equipment and industry machineries, तो ये सब चीज़ें आप देख सकते हो। Then next जो चीज़ है which is called pneumatic actuators. तो pneumatic actuators use compressed air to create motion. तो जैसे हाइड्रोलिक में क्या हो रहा था, फ्लूइड में प्रेशर दे रहे थे एंड मोशन हो रहा था, और इलेक्ट्रिक में क्या हो रहा था, इलेक्ट्रिकल एनर्जी से मोशन प्रोड्यूस हो रहा था। एंड जबकि न्यूमेटिक में क्या होगा, एयर, एयर को कंप्रेस करेंगे तो मोशन प्रोड्यूस होगा। क्लियर है बात। तो मैंने आपको बता ही दिया कि इतने शॉर्ट एंड सिंपल वे में मैंने आपको लिखा है डेफिनेशन कि आप ईजिली वे में समझ जाओगे। They are often used in the application where rapid motion या rapid movement and relatively low forces are required. So यहाँ पे समझ में ही आ रहा है, as such as automation systems and pneumatic tools. Clear है बात। यहाँ पे जो एयर के हिसाब से कंप्रेस किया जा रहा है, कंप्रेस्ड एयर के हिसाब से मोशन क्रिएट किया जा रहा है। Then next जो चीज़ है which is called mechanical actuators. So यहाँ पे मैकेनिकल actuators में क्या होगा, this actuator use mechanical principles. यहाँ पे मैकेनिकल प्रिंसिपल्स यूज़ किए जाएंगे एंड प्रोड्यूस किया जाएगा मोशन। ठीक है, अब mechanical principles like gears, levers और cams to produce the motion, वही मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। नाम से समझ में आ रहा है, इलेक्ट्रिक actuators में इलेक्ट्रिकल एनर्जी से मोशन प्रोड्यूस किया जाएगा, हाइड्रोलिक में फ्लूइड के हिसाब से मोशन प्रोड्यूस किया जाएगा, न्यूमेटिक में एयर के हिसाब से मोशन प्रोड्यूस किया जाएगा एंड मैकेनिकल में मैकेनिकल प्रिंसिपल्स के हिसाब से मोशन प्रोड्यूस किया जाएगा। They are simple and reliable but may not offer the same level of control और precision as other type of actuators. Clear है बात? सो मैं होप कर रहा हूँ कि आपको सिंगल वीडियो से टाइप ऑफ actuators भी कवर हो चुके हैं एंड actuators किस तरीके से वर्क करते हैं एंड फ्लो क्या है सेंसर्स टू एक्चुएटर, तो वो भी आप लोगों को समझ में आ गया। तो ये दोनों डायग्राम समझाना इंपॉर्टेंट था। सो मैं होप कर रहा हूँ कि हंड्रेड एंड वन परसेंट हर एक स्टूडेंट को समझ में आ गया। सो आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।